ईलो दोस्तों क्या हाल चाले हैं आप लोगों के तो स्वागत है आपका gate CAC Mentor में और मैं हूँ आपका mentor नमंगर पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बता है था कि gate exam के बाद आप लोगों को क्या करना चाहिए तो उमीद है आप लोगों ने वो वीडियो देखी होगी अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ आप अभी जा के उस वीडियो को देखिए और फिर इस वीडियो के आईएगा ताकि उस वीडियो से आप अपने लिए पूरि प्लैनिंग कर सेके कि आप लोगों को क्या करना है और तब आप आज की वीडियो देखें आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों के मार्क्स जादे अच्छे नहीं आए है जादे अच्छे का मतलब कहने का मतलब जिनकी rank 500 के अंदर नहीं आई है क्योंकि वो आप लोगोंने चेक करी लिए होगा कि कीसे आप लोगों को rank अनिहींब नहीं देखा है तो मैं आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोगों को अपनी rank कैसे चेक करनी है और उसके बाद आप लोगों कैसे कैसे प्रोसीड करना है अपनी प्रिप्रेशन के लिए ताकि जो IITs, IISC और जो भी ट्रिपल आईटी हैदरबाद जो भी कोलीजीज हैं जहां पर आप लोगों के इंटर्व्यू होने वाले हैं एड्मिशन के लिए कि उसके लिए आप अप जो करते हैं तो जैसे आप लोगों को पता होगा कि गेट ने आप लोगों की जो रिस्पॉंस शीट है वो जनरेट कर दी है तो उसके लिए आप लोगों के अपनी गेट की साइट पर जाना होगा अपने उस पर पोर्टल पर लोगिन कीजिए और लोगिन करने के बाद आप को आप लोगों की response sheet बिख जाएगी अब आप लोगों को क्या करना है कि वो जो response sheet है उसका यहां से link उताना है और उस link को इस site पे जाके जो gate overflow की rank predator है यहां पे जाके आप लोगों को यहां पे नीचे इस portion में उस link को paste कर देंगे करने के बाद आप जैसे ही submit करेंगी तो आपको पूरी पूरी आपकी response sheet जो है वो analyze होके मिल जाएगी उसमें आपका पर question कि हाँ आपने जो एक question क्या है वो कितना वो ठीक है यह नहीं है उसका correct answer क्या था और आप लोगों के कितने negative marks है सब कुछ generate होके वो आपको दिख और यहां पर जैसे एक click here for rank है तो जब आप rank पर click करेंगे तो आपकी rank भी generate हो क्या जाएगी यहां आप लोगों की rank कितनी बैठ रहे है तो इस site से आपको full idea मिल जाएगा कि आप लोगों की rank और आप लोगों का great score क्या आने वाला है आप लोगों की rank 500 के अंदर नहीं है और आप लोगों को direct IIT के अंदर admission नहीं मिल रहा है यह मिल रहा है तो थोड़ी lower IIT में मिल रहा है lower IIT मतलब जैसे IIT हदरबाद में मिल रहा है तो और आप लोगों कुछ है कि नहीं मेरे को तो IAC Bangalore जाना है या IIT Bombay ही जाना है तो उस condition में आप लोग क्या कर सकते हैं आप लोगों को इब लाती है आपका महाँ पर रिटन लेती है और अगर आप लोगों का यह दूनों क्लियर हो जाता है तो आपको IAC Bangalore में तीन साल का आरे मिल जाता है और यह data science और computer science यह दो department में IAC Bangalore कराती है पहले AI में नहीं कराती भी शायदा AI में कराने लगी होगी और उ उसके बेस पर आप लोगों को admission मिलते हैं तो इसी तरी किस होता है ऐसी ट्रिपलाइटी हैदराबाद में क्या होता है कि वह अपना उसके लिए आपको अलग से बढ़ना पड़ेगा उसका अलग से return होगा और उसका अलग से return होने के बाद जो लोगों के return के लिए होगा उन का टेसेंटर लगता है उसे तरह टेसेंटर लगेगा वहाँ पर आप जाएंगे आप अंदा टेस्ट देंगे उसके बाद जाके आपको IIT हधरबाद आप लोगों को interview के लिए पलाएगा और आप लोगों को इसके लिए तैयारी कुण-कुण सीकर सब्जेक्ट पढ़ने है क्या करना चाहिए तो चलिए अब शुरू करते हैं उसके बारें बात क्या करना चाहिए तो देखें इंटर्व्यू के लिए आपके जो 5 सब्जेक्ट हैं बरी पूछा जाता है अच्छा नहीं discreet math भी कोई नहीं पूछता है तो इस तरह संपीर, data structure, operating system dvms और computer networks यह तो पूछे जाते हैं जो interview में पूछे ही पूछे जाएंगे, यह subject पूछे जा सकता है बहुत अराम से ठीक है चाहे है आप लोगों का एक तो linear algebra और एक probability यह दो टोपिक ऐसे हैं जो आपके डेटा स्ट्रेक्चर्टर डा बीडियमेस ओपरेटिंग सिस्टम और इन पांच की तो जो इंपोरेंट टोप्जिक्स हैं उनकी वीडियो मैं अपने इस चैनल पर बना चुका हूं आप जाएए उन वीडियो को चेक आउट कीजिए आप लोगों को आईडिया लग जाएगा क जो लेक्चर है इस वाली प्लेइलिस्ट को देखिए और इसको कंप्लीट कर लिए अगर आपने सो कंप्लीट कर लिया तो आप लिनेर एजब्रे के इंटर्वी में तहीं नहीं पस्लिए लेकिन आप 10-15 वीडियो के अंदर आप लोगों को काम हो जाएगा ठीक है यह आप लोगों का लीना युजब्रा सोट हो जाएगा अच्छा बात आते है प्रोबैबिलिटी के लिए आपके पास नोक्स होंगे आप लोगों ने प्रेक्टेस कर रख्ते होगी तो आप लोगों वहां से कीज़ेगा जनरली इंटर्वीव में प्रोबैबिलिटी तो इनके बिस आप लोगों से जो इंटर्वीव पूछा जाए बात यह है जो रिटर्न होगा रिटर्न में भी तो आपको कुछ करना पड़ेगा ना तो रिटर्न के लिए आप लोगों को परने पड़ेगी डेटा स्टेक्चर की और डागी इन दो टोपिक्स की प्रेक्टिक तो उसके ल पहले है करत प्राएं यहां से प्रेक्टिस सेक्शन में जाएं प्रेक्टिस सेक्शन में जाने के बाद डेटा स्ट्रक्टर वाले सेक्शन में जाएं और डेटा स्ट्रक्टर वाले सेक्शन में भी आप लोगों को यह जो टोपिक्स हैं यह इसके अंदर भी आप लोगों क कोशन पुछे जाता है वह basic डाप easy or medium level के पुछे चाता है hard level के कभी निए तो इसी लिए सिर्फ और easy और medium level के ही कीज़ें जैसे यहां पर आप लोगों के level show कर रहा है न देखिए यहां पर हर question के आगे लेवल शो करा, easy, medium, तो सिर्फ easy और medium के ही कोशन कीजिए, इंटोटेक्स की, बागे छोड़ दिएगा, कोई दिक्कत के बाद नहीं, आगर आप ने इतना कर लिया, तो आप लोगों के जो return exams है, और interview में अगर अगर कोई कोई कोशन की जा गया, तो आप पर आम से चल लेगे, इसी तरीके से है, आप लोग hacker rank पर भी देख सकते हैं, hacker rank पर जाए, practice section में जाए, यहाँ पर प्रेक्टिस section में जाने के बाद, यहाँ पर data structure का section दिख रहा हो गई है, इस पर जाए, यहाँ पर जाने के बाद, आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, देखे, easy और medium, जैसे में आपको बताए, easy medium की question पर जाते हैं, तो उन दोनों को select कर लिजेगे, plus सारे topic आप लोगों को नहीं करने है, array, link list, tree, balance trees, stack, tune, heap, heap, heap भी कर सकते हैं, बाकि यह कर लिजेगा, ठीक है, तो इसके question देखे, limited question है, आपको जादे question ही मिलेंगे, पर इन लो questions को कर लिजेगा, आप लोगों को सारा काम बन जाएगा, कोई दिक्तर की बात नहीं हो, अपनी लिए, जो भी, जिस भी programming language में, आप अपनो question attempt करना चाते हैं, आप अपनी coding करना चाते हैं, उसके लिए specified पढ़ लिजेगा, माल लिजे जैसे मैं C++ में करता हूँ, तो आगर आप लोग C++ में करते हैं, तो आप लोगों को STL बहुत अच्छे पढ़ लेना चाहिए, STL के अंदर क्या होगा, जैसे वेक्टर कैसे implement करते हैं, अनुरेड मैप कैसे implement करते हैं, अनुरेड मैप कैसे implement करते हैं, sorting algorithms कैसे लगाते हैं, तो यह जो चीज़े हैं, यह प्रोपर फंशनल्टी देता है, STL के पूं में, महाँ से implement कीज़ेगा, यह चीज़े बहुत लोग आप लोग जानते होंगे, पर बहुत लोग ऐसे होगे, जो नहीं जानते होंगे, क्योंकि जैसे मैं बता रहू हूँ, मेरे ऐसा condition था, जब मैं गया था, इंटर्व्यू द बढ़ाया जाता है, जो भी बढ़ते हैं, स्टुन्स कुछ बढ़ते अपने आप, तो बहुत बार गाइदेंस प्रोपर गाइदेंस नहीं मिल पाता, तो पता ही नहीं रहता है, कोडिंग के नाम पर नॉर्मल कोडिंग पर लेते हैं, जो कोलीजों में कमपनी आती थी, वह वह उमीद है, आप लोगों में से बहुत लोगों की होगी, तो मैं इसलिए बता रहा हूँ ये चीज़े, क्योंकि हम लोगों मुझे कोई गाइदेंस से उस टेम परोपर मिला नीए ता, तो मैं इसलिए चाहता हूँ कि मेरी दे साथ जो हुआ है, मैं आ आप लोगों को तो उस गाइडेंस के लिए आप लोग मेरे लिंक दिन पे मैसेज को मैसेज कर सकते हैं मैं आपको महाँ सब कुछ प्रोपर गाइडेंस दे दूँगा कि हाँ आपके लिए क्या होना चाहिए और बस इतना कर लिजेगा बाकी इन कोश्चन से रिलेटिड मैं अपनी चैनल पे वीडियो भी लेके आने वाला हूं मालिजे जैसे मैंने आपको जो बताया है ना इन्हीं कोश्चन के रिलेजिड मैं आपको प्रोपर वीडियो दूँगा कि हां मालिजे से रिवर्स लिंक लिस्ट है तो इस प्रोग्राम को आप को कैसे कर सकते हैं तो उसे में जो यह कि लिए लाइक कीजिए और बाकी जो जो आगयाता रहेगा वह आपके पास पोच्ट आ ठीक है और परसनल मेंटर्शिप के लिए आप मेरे लिंग्ज में मुझके मस्ट ने सकते हैं ठीक है अल बेस्ट थैंक्यू